दोस्तों, आज मैं आपको multimeter के बारे में बताने वाला हूँ कि multimeter में ये सारे जो फंक्शंस होते हैं, डीसी वोल्टेज, एसी वोल्टेज, रेजिस्टेंस, इनका क्या काम होता है और इनको कैसे यूज़ करना है और इनकी क्या रेंज होती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे डिफरेंट नंबर्स लिखे हुए हैं, जैसे two thousand M, twenty, two hundred, तो इनका क्या रेंज होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और इसका एक प्रैक्टिकल वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया है, तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से जाकर देख सकते हो कि प्रैक्टिकली हम multimeter से कोई भी चीज़ कैसे मेजर करते हैं। तो सबसे पहले आता है डीसी वोल्टेज। तो ये जो आप सेक्शन देख रहे हो यहाँ पे लेफ्ट साइड में, ये वाला डीसी वोल्टेज का सेक्शन है। तो इसमें सबसे पहला आता है आपका 200 एम, तो इसमें हम 0 से लेकर 200 मिली वोल्ट तक चेक कर सकते हैं। उसके बाद आता है 2000 एम, तो इसमें हम लोग 20 मिली वोल्ट से लेकर 2 वोल्ट तक चेक कर सकते हैं। अगला आता है 20, तो इसमें आप लोग 2 से लेकर 20 वोल्ट तक चेक कर सकते हैं। और अगला आता है 200, तो इसमें हम लोग 20 से लेकर 200 वोल्ट तक चेक कर सकते हैं। उसके बाद आता है 1000, तो इसमें आप लोग देख सकते हो इसमें रेड मार्क आ चुका है क्योंकि ये काफ़ी हाई वोल्टेज होता है। तो इसमें हम लोग 200 से लेकर 2000 वोल्ट चेक कर सकते हैं और इसे हम डीसी वोल्टेज चेक कर सकते हैं पूरे इस सेक्शन से। और इसके नीचे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे मैंने दो प्रोब बनाया है। तो इसमें जो रेड कलर का वाला प्रोब है ना, इसमें हम लोग वोल्टेज, रेजिस्टेंस और मिली एम्पियर और करंट चेक कर सकते हैं। और ये जो ब्लैक वाला प्रोब है ये कॉमन है, मतलब हर एक चीज़ में इसे कॉमन लगाना ही पड़ेगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो multimeter में जो तीन होल्स है, जो ये पहला वाला होल है इसमें हम जब टेन एम्पियर का करंट चेक करेंगे तभी हमें रेड वाले प्रोब को इसमें डालना पड़ता है। बाकी अगर हम कुछ भी चेक करते हैं तो हमें इस रेड वाले प्रोब को सिंपली इस दो नंबर वाले पॉइंट में ही डालना पड़ेगा। और ये जो ब्लैक वाला प्रोब है इसको हमें सबसे नीचे जहाँ पे कॉमन लिखा हुआ है यहाँ पे डालना है। अगला है एसी वोल्टेज। तो ये वाला जो सेक्शन है ना, इसमें हम लोग एसी वोल्टेज चेक करते हैं। तो इसमें आप लोग देख सकते हो यहाँ सबसे पहले 200 लिखा हुआ है, तो इसमें हम लोग 0 से लेकर 200 वोल्ट एसी चेक कर सकते हैं। अगला 750 वोल्ट लिखा हुआ है, तो ये भी हाई वोल्टेज है, इसलिए ये रेड कलर का मार्कर में आ रहा है। तो इसमें भी हम 200 से लेकर 750 वोल्ट तक चेक कर सकते हैं। अगला है डीसी करंट। तो ये जो आप सेक्शन देख रहे हो ना, ये डीसी करंट का सेक्शन है। तो इसमें हम जहाँ पे ये 200 यू लिखा हुआ है, यू नहीं है ये माइक्रो है, जहाँ पे 2000 माइक्रो लिखा हुआ है, इसमें हम लोग जीरो से लेकर ट्वेंटी जीरो से लेकर टू मिली एम्पियर तक चेक कर सकते हैं। और जहाँ पे ट्वेंटी एम लिखा हुआ है वहाँ से हम लोग टू से लेकर ट्वेंटी मिली एम्पियर तक चेक कर सकते हैं। जहाँ पे टू हंड्रेड एम लिखा हुआ है वहाँ पे हम लोग ट्वेंटी से लेकर टू हंड्रेड मिली एम्पियर तक चेक कर सकते हैं। और जहाँ पे टेन एम्पियर लिखा हुआ है तो ये भी काफ़ी हाई करंट होता है, इसलिए ये रेड कलर के मार्कर में आ रहा है। तो इसमें आप टू हंड्रेड मिली एम्पियर से लेकर टेन एम्पियर तक चेक कर सकते हैं, वो भी काफ़ी कम समय के लिए, लगभग दस सेकंड के लिए। इससे ज़्यादा अगर आप रखोगे तो ये multimeter ख़राब हो जाएगा।
नेक्स्ट आता है रेजिस्टेंस। तो ये जो आप सेक्शन देख रहे हो ये वाला रेजिस्टेंस का सेक्शन है। तो इसमें जहाँ पे 200 लिखा हुआ है इसमें हम जीरो से लेके 200 ओम तक चेक कर सकते हैं। जहाँ पे 2000 लिखा हुआ है वहाँ पे 200 से लेके 2 किलो ओम तक चेक कर सकते हैं। और जहाँ पे 20 के लिखा हुआ है वहाँ पे हम लोग 2 से लेके 200 किलो ओम तक चेक कर सकते हैं। और ये जो 200 है ना ये ओम में है, हाँ, आप लोग ये ध्यान रखना ये ओम में है और ये 2 किलो ओम में है। और जहाँ पे ये 200 के लिखा हुआ है वहाँ पे हम लोग 20 के से लेके 200 किलो ओम तक चेक कर सकते हैं। और जहाँ पे 2000 के लिखा हुआ है वहाँ पे हम लोग 200 से लेके 2 मेगा ओम तक चेक कर सकते हैं। ये 200 किलो ओम है और ये 2 मेगा ओम है, यानी कि 1000 kilo ohm is equal to 1 mega ohm होता है। तो इसलिए यहाँ पर 2000 किलो ओम मतलब 2 मेगा ओम होता है। अगला है कंटिन्यूटी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे वाईफाई का सिंबल बना हुआ है और डायोड का सिंबल बना हुआ है। तो ये बेसिकली कंटिन्यूटी है। तो इसमें हम लोग शॉर्ट सर्किट चेक कर सकते हैं, कोई भी सर्किट में शॉर्ट है कि नहीं, तो इससे हम लोग चेक कर सकते हैं। इससे हम कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं, कोई भी सर्किट बीच से टूटा हुआ तो नहीं है। इससे हम डायोड को टेस्ट कर सकते हैं कि डायोड सही है या फिर नहीं, या फिर इससे हम मॉसफेट भी चेक कर सकते हैं कभी कभार। अगला आता है ट्रांजिस्टर। तो इसके लिए ना हमें ये जो आप लोग एच एफ ई देख सकते हो, ये जो एच एफ ई है ये सीधा इस पॉइंट में कनेक्टेड है। तो यहाँ से हम इसे ट्रांजिस्टर चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम पी एन पी और एन पी एन दोनों ही ट्रांजिस्टर चेक कर सकते हैं। बस आपको इन ट्रांजिस्टर को इमीटर बेस और कलेक्टर को मिला के यहाँ पे एंटर करा देना है और इस पॉइंटर को एच एफ ई पे लेके आना है। उसके बाद ये कुछ वैल्यू शो करेगा। अगर वो वैल्यू शो कर रहा है तो ये जो ट्रांजिस्टर है बिल्कुल सही है। आप गूगल में जाके इस ट्रांजिस्टर का एच एफ ई वैल्यू देख सकते हो। तो वहाँ से अगर ये मैच होता है थोड़ा भी तो ये ट्रांजिस्टर सही है। तो इससे आप ट्रांजिस्टर भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आई होप कि आपको समझ में आ चुका है कि multimeter को कैसे यूज़ किया जाता है। और ये जो आप लोग देख सकते हो ना, ये जो स्क्वायर वेव का एक सिंबल दिखा रहा है, इसका इतना कुछ खास होता, मतलब खास यूज़ है नहीं, इसका यूज़ बहुत ही कम है, इसलिए मैं इसको आपको समझा नहीं रहा हूँ। बस आप लोग इतना समझ लो कि इससे एक स्क्वायर वेव निकलता है जिससे कि आप मॉसफेट वगैरह स्विचिंग करा सकते हो या फिर कोई छोटी मोटी वर्क कर सकते हो जिसमें एक हमें पल्स की ज़रूरत पड़ती है। तो बेसिकली ये एक पल्स ही आउटपुट में करता है। तो दोस्तों आई होप कि आप लोग समझ चुके हो कि एक multimeter को कैसे यूज़ किया जाता है। और इस multimeter को मैंने इसलिए दिखाया है क्योंकि यह सबसे सस्ता multimeter है, बस दो सौ रुपये में आपको मिल जाएगा और ये काफ़ी यूज़फुल है। इसमें मतलब काफ़ी सारे फीचर है और सबसे पॉपुलर multimeter है ये कम प्राइस में। और इसका जो प्रैक्टिकल वीडियो है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे तो वहाँ से देख देख सकते हो कि प्रैक्टिकली आप कोई भी सामान को कैसे चेक कर सकते हो multimeter से। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वाली वीडियो पसंद आई। तो अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर से कर देना और अगर चैनल पर आ रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो पर।